अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं स्ट्रीट स्टाइल aloo ki sabji. ये aloo ki sabji बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही आसान है बनाना। इसे आप पराठे पूड़ी खाइए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। बिल्कुल ढाबे स्टाइल ये सब्ज़ी बन करके तैयार होती है। तो इसे बनाने के लिए हम यहाँ पे कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे जिससे कि आपकी भी aloo ki sabji जो है ना बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पे और अब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। इस सब्ज़ी में सरसों का तेल ही इस्तेमाल कीजिएगा, रिफाइंड ऑयल इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप पसंद करते हो तो उसे ही इस्तेमाल कीजिएगा। अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे जिसमें जाएंगे दो तेज़पत्ते, दो खड़ी मिर्च और एक दालचीनी का टुकड़ा, एक छोटी इलायची है, थोड़ी सी जीरा है। इसे सौटे होने देंगे और दो प्याज को बिल्कुल बारीक चॉप कर लिए हैं, उसे डाल करके इसे हम अच्छा सा गोल्डन ब्राउन लाल होने देंगे। इस तरीके से आप एक बार aloo ki sabji ज़रूर से बना के देखिएगा, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। बिल्कुल ढाबे स्टाइल ये बन करके तैयार होगी। तो प्याज को अच्छे से लाल होने देना है। तो देखिए प्याज़ों का कलर बहुत ही अच्छा सा हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट, हाफ टी स्पून के करीब डालेंगे, क्योंकि हम aloo ki sabji बहुत ही कम क्वांटिटी में बना रहे हैं, इसलिए कम लहसुन अदरक का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसे डाल करके थोड़ा सा भून लेंगे और बाकी के मसाले अब हम इसमें ऐड करेंगे। तो इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर और इसमें अब डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। मिर्ची पाउडर आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हमने शुरू में सूखी हुई मिर्च भी डाली है, फिर बाद में हरी मिर्च भी इस्तेमाल करने वाले हैं। इसमें डालेंगे थोड़े से धनिया और जीरे का पाउडर, थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। कसूरी मेथी ढाबे वाले टेस्ट आएगा। और थोड़ा सा मसाला में हम पानी डाल देंगे जिससे कि मसाला हमारा जले नहीं, और इसे डाल करके हम भुनना शुरू करेंगे। और यहाँ पे हम दो टमाटर का पेस्ट बना करके रखे हैं, इसे डाल देंगे। और टमाटरों का पेस्ट बना करके ही डालिएगा, टमाटरों को काट करके डालने से थोड़ा सा अच्छा सा टेक्सचर नहीं आता है। इस तरीके से पेस्ट बना करके अब हम इसे अच्छे से भून लेते हैं। इसका ऑयल जब तक अच्छे से रिलीज होगा तब तक हम इसे भूनेंगे। और यहाँ पे हम तीन हरी मिर्च भी डाले हैं, इसी हिसाब से आप मिर्ची की क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं जितना आपको तीखा पसंद हो। और जो जार में हमारा टमाटर पिसा हुआ था उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसे में डाल देंगे और इसे एक भी हम मिक्स कर देंगे और इसे भूनते जाएंगे।
और अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे नमक। नमक बाद में हम ऐड कर रहे हैं और बस इसे भी हम मिक्स करके अच्छे से भूनेंगे।
जब तक इसका अच्छा सा खुशबू ना आ जाए, अच्छे से टेस्ट ना निकल के आए। तो बस ये हमारा डन होने वाला है मसाला। अब हम इसमें थोड़ी सी डालेंगे धनिया की पत्ती और इसे भी अब डाल करके अच्छे से भूनेंगे। और ये देखिए हमारा मसाले बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं, ऑयल रिलीज कर दिया है, बहुत ही प्यारा सा खुशबू आने लगी है मसाले की। तो इस तरीके से इसका मसाला हमारा आलू का बहुत ही टेस्टी वाला मसाला बन करके तैयार हो गया है। मसाले जब तक अच्छे से भुनेंगे नहीं तब तक सब्ज़ी की टेस्ट अच्छे से नहीं आती है। और अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास के करीब पानी और देन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और मसाले में उबाल आने का हम इंतज़ार करेंगे। जब मसाले में अच्छे से उबाल आ जाएंगे तब हम इसमें आलू डालेंगे। इस मसाले में आप मटर छीमी भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारे मसाले में उबाल आ गए हैं और आलू को हम काट करके नहीं ऐड कर रहे हैं, बस आलू को रफली इस तरीके से हाथ से फोड़ लेना है, यानी कि चूर लेना है। तो ये देखिए हम हाफ के जी आलू लिए हुए हैं और इसे हम रफली तोड़ लिए हैं हाथों से, ज़्यादा इसे मैश नहीं करना है। तो बस इसे भी हम डाल करके और अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ही टेस्टी सब्जी ये बन करके तैयार होती है। इसके साथ आप चावल भी खाइएगा तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और इस सब्जी के साथ तो खैर हम पूड़ियाँ फ्राई करने वाले हैं, क्योंकि मेरे बच्चे इस सब्जी के साथ पूड़ी बहुत ही पसंद से खाते हैं। आप अपने हिसाब से पराठे, चपाती या फिर पूड़ी के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो सब्जी में एक उबाल आने का हम इंतज़ार देखेंगे और हमारी सब्जी में एक उबाल आ गई है और अब इसकी खुशबू बहुत ही अच्छे से आ रही है। बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर आ गया है हमारे aloo ki sabji में। इसे ज़्यादा हमें पतला नहीं करना है, ना ही ज़्यादा थिक रखना है। और अब इसे और भी चटपटा बनाने के लिए हम यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा घर का बना हुआ गरम मसाला और यहाँ पे चाट मसाला हम ऐड किए हुए हैं। और थोड़े से हम इसमें नींबू का रस ऐड करेंगे, लाइक हाफ नींबू हम इसमें डाल दिए हैं, जिससे कि और भी अच्छा सा चटपटा टेस्ट आए हमारे aloo ki sabji में। और देन लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे हरी धनिया की पत्ती। हरी धनिया की पत्ती इसमें बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। अभी ठंड का मौसम है तो सब चीज़ें बहुत ही अच्छा सा फ्रेश फ्रेश सब्जियां आ रही है और बहुत ही टेस्ट लगती है अभी ठंड के मौसम में सारी सब्जियां। और एक उबाल आने के बाद गैस का फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे, क्योंकि सारी चीज़ें की खुशबू बहुत ही अच्छे से आनी चाहिए। तो एक उबाल आने के बाद बंद कर देना है गैस को। और अब हम सर्व कर लेते हैं अपनी टेस्टी सी aloo ki sabji को। अक्सर कभी-कभार ऐसा होता है कि आपके पास कोई भी सब्जियां नहीं होती है और मेरे पास भी इसी तरीके का हुआ, कोई भी सब्जी नहीं थी, लास्ट में आलू बचा हुआ था तो हम आलू की ये टेस्टी वाली सब्जी बना करके तैयार कर लिए हैं। झटपट में आपको अगर टेस्टी वाली सब्जी बनाना हो तो ये वाली आलू की सब्जी को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छे लगते हैं। और इसके साथ पूड़ियाँ फ्राई कर लीजिए, बच्चे तो और भी इंजॉय करेंगे।
आलू की तो खैर बहुत सारी रेसिपियाँ बनती है। जब हम इस तरीके के ढेर सारी आलू उबाल लेते हैं तो उसके हम कभी समोसे बना लेते हैं, कभी कचौड़ियाँ फ्राई कर लेते हैं। तो इसी तरीके से बच्चों को एंजॉय करवाइए, घर पे अच्छी अच्छी रेसिपी बना करके खाइए, खिलाइए और एंजॉय कीजिए। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। अल्लाह।